Hello everyone, happy Chhath Puja to all. और आज हम लोग शुरू कर रहे हैं छठ का ब्लॉग। गेहूं है, लकड़ी है, धूप, लौका, पकौड़ी, दाल चावल, लौका का सब्जी। ये बर्तन है छठ का और ये हम लोग ने धोया है पूरा अपना छठ करने वाला जगह जहाँ हमारा छठ होगा। शुद्ध से धोया है और फिर गंगा जल छिड़का है इस पर। यहाँ लकड़ी देखिए, ये लकड़ी से बनेगा हम लोग का खाना छठ का सारा। ये गोईठा काम आएगा जलाने में। गेहूं हम लोग कच्चा रखे हुए जो पिसवाएंगे आटा। ये देखिए हम लोग आ गए आटा पिसवाने और हम यहाँ आटा पिसवा रहे हैं, गेहूं पिसवा रहे हैं सॉरी। अब हम चूल्हा खरीदने जा रहे हैं। देखिए चूल्हा लकड़ी पे बनाना है तो चूल्हा तो खरीदना होगा। यहाँ है चूल्हा जो अभी कच्चा है, फिर भी हम लोग लेके जाएंगे because late हो गया है। यहाँ हम घर पे ले आए और ये सारा सामान जो हम लोग जलाएंगे और फिर खीर रोटी बनेगा। हम ईख लेने आए हैं। कोसी भराता है छठ में जो कि ईख लगता है उसमें। तो यहाँ हम लोग ईख लेने पहुँचे हैं मार्केट और यहाँ पे हम लोग लेंगे ईख। बहुत ज़्यादा बहुत सारा ईख मतलब होता है यहाँ बिहार में ज़्यादा फेस्टिवल मनता है। ये देखिए ईख सारा चुन चुन के अच्छा अच्छा निकाल रहे हैं लोग। ये हम लोग ईख लेके घर आ गए वापस। अब यहाँ केला का पत्ता लेना है हमें, क्योंकि हम लोग के यहाँ केला के पत्ता पे खरना करते हैं, मतलब खाते हैं वहाँ पे। तो यहाँ देखिए मैंने केला का पत्ता लेके आ गई और अब देखिए आग जलना शुरू हो गया, चूल्हा लग गया है। अब यहाँ पे बर्तन रखाएगा, दूध डलाएगा, चावल डलाएगा। यहाँ बनेगा खीर। ये है साठी का चावल, साठी के चावल से खीर बनता है, बासमती चावल मिला के। यहाँ पानी हम ला लिए हैं, बार बार जाना नहीं पड़े क्योंकि हमारे यहाँ चापाकल से लाना पड़ता है पूजा के लिए पानी। ये देखिए हम लोग गेहूं का आटा पिसा लाए हैं। यहाँ दूध रखा है खीर के लिए। यहाँ बेड लगा है, जो मम्मी है वो करेंगी छठ तो यहीं पे सोएंगी, अलग सोती हैं। और अब यहाँ पे चूल्हा जल रहा है, सारा बर्तन रखा हुआ है, कपूर रखा है लास्ट में। यहाँ पे हम लोग का काम आएगा ये दूध बर्तन। हमारे यहाँ घर बहुत अच्छे से सजता है। ये देखिए मेरा घर पूरा सजा हुआ है, लाइटिंग हुई है। और अब यहाँ बर्तन रखा गया, बर्तन में पानी गर्म हो रहा है जिसमें हम लोग साठी का चावल, बासमती चावल मिक्स करके डालेंगे। वो थोड़ा ज़्यादा पक जाएगा तब इसमें हम लोग दूध डालेंगे, तब उसको पूरा अच्छे से पकाएंगे। ये है मेरी मम्मी जो खीर बना रही हैं।
तो यहाँ चावल धो के वो डाली हुई हैं, फिर उसको ढक के बना रही हैं। अब यहाँ ये देखिए पानी में ये थोड़ा पक जाए चावल तो फिर दूध डालेंगे। यहाँ सब गोईठा है जिसका यूज़ हो रहा है जलाने में आग। और अब हम यहाँ पे देखिए ये दूध जो डलाएगा चावल में। अब दूध अपने हिसाब से जितने आदमी हैं प्रसाद खाने वाले वो सारे के हिसाब से अपना बना सकते हैं आप खीर। जितना दूध डालना हो, जितना चावल डालना हो, सब आपके ऊपर है। यहाँ ये मीठा भी पड़ेगा इसमें। फिर देखिए अब यहाँ मीठा, काजू, किशमिश जो भी आपसे डला सके आप डाल सकते हैं। फिर यहाँ भी बन रहा है वो चावल। यहाँ मैंने काजू को काटा है बारीक से। फिर ये किशमिश है जो इसमें डलाएगा। यहाँ अभी देखिए चावल पकड़ा है दूध के साथ। उसके बाद यहाँ पे हम लोग बहुत अच्छे से यहाँ का फेस्टिवल मिलता है, बहुत मज़ा आता है Chhath Puja में। यहाँ देखिए मैं आटा सान रही हूँ जो मतलब मम्मी का रोटी बनेगा, पूजा का प्रसाद बनेगा, जो मतलब वो बहुत ज़्यादा नहीं होता है, जितने लोग हैं सबके हिसाब से आटा बनता है। बहुत शुद्ध से सब चीज़ बनाना पड़ता है। छठ का फेस्टिवल बहुत बहुत बड़ा। देखिए यहाँ पे हम लोग डालेंगे काजू किशमिश, अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको जितना मतलब अच्छा लगता हो डालने में, खाने में। अब ये प्रसाद है तो भाई बहुत यम्मी मीठा है जो हम काट रहे हैं। अब काट के ये मीठा बनेगा, ये डलाएगा। बनने के बाद, खीर बनने के बाद, उतारने के बाद मीठा डलाता है, क्योंकि दूध फट जाता है अगर चूल्हे पर डलाता है तो। यहाँ उतारने के बाद बन रहा है। देख रहे बर्तन में नीचे वो मिट्टी लगा हुआ है, बर्तन ख़राब ना हो चूल्हे पे लकड़ी के, इसलिए मिट्टी लगता है वहाँ पे बर्तन में। मीठा डाल के हम लोग मिलाएंगे, फिर ये ब्राउन कलर में हो जाएगा। आटा सना चुका है, तवा चढ़ चुका है और अब यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं रोटी। ये रोटी बनने वाली है। लग ये देखो आँच कम हो गया, अब यहाँ आँच हुआ, फिर ये रोटी बन रहा है मेरे घर। स्टार्ट हो गया पूजा का पूरा प्रोसेस ख़त्म होने वाला। और अब यहाँ पे मम्मी खाने बैठी हैं केले के पत्ते पे खीर, रोटी, फल। और हम लोग यहाँ पटाखा जोड़ रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं पूरा Chhath Puja को। यहाँ देखिए सब चीज़ बन रहा है, एक बार मैं रिपीट कर रही हूँ। फिर यहाँ मम्मी को सिंदूर लगता है, सुहागन लगाती हैं। फिर यहाँ पे हम लोग जलाते हैं धूप लास्ट में। और यहाँ सारा ये मम्मी ये प्रणाम करके खाना स्टार्ट कर दी। फिर ये नेक्स्ट डे यहाँ शुरू होता है अगेन काम। यहाँ सिर्फ काम करना है, सारा चीज़ ठीक करना है, बेड ठीक करना है, सब चीज़ करना है। अभी देखिए हम यहाँ पोंछेंगे, कपड़े से झाड़ू लगाना पड़ता है, कपड़े से। फिर ये सब साइड करेंगे, ये मिट्टी हटाएंगे क्योंकि एक ही मिट्टी पे दो बार नहीं बन सकता है। सारा लकड़ी दोबारा हम लोग उसमें नहीं कर सकते। छठ बहुत बड़ा पर्व है, तो इसलिए ये बहुत रिस्क होता है भाई। एक चीज़ किया हुआ उसको रिपीट नहीं कर सकते। यहाँ देखिए सब चूल्हा में से निकाल के साइड करेंगे हम, और नया चूल्हा, चूल्हा को लीपना पड़ता है फिर से, मतलब पानी लगा के बनाना पड़ता है। यहाँ हम साफ़ कर लिए पूरा, बीच में वीडियो नहीं बना पाए क्योंकि काम कर रहे थे। चूल्हा लीपना पड़ रहा है, देखिए इसको पूरा पानी से अच्छे से, मतलब मिट्टी और पहले से ही किया हुआ है, फिर अब दोबारा हम बनाएंगे थोड़े चूल्हा। तो यहाँ पे ये हो गया, हम लोग लीप के उसको अच्छा मतलब नया बना दिए। मीठा का पानी फूला है जो कि अभी हम लोग के यहाँ बनेगा प्रसाद, यहाँ बनना स्टार्ट हो गया। ये होता है, गेस कीजिए आप लोग यह क्या होता है। ये घी में बनता है। यहाँ ये होता है ठेकुआ जो कि मीठा से बनता है। और यहाँ हम लोग बनाएंगे, अब स्टार्ट करेंगे ठेकुआ बनाना। मम्मी उसका आटा सान रही हैं। इस सांचा था वहाँ पे, उस सांचे में बनेगा। यहाँ कढ़ाई में हम मिट्टी लगा के ले आए हैं धो के, ये कढ़ाई चढ़ाएंगे। मिट्टी लगाना पड़ता है वरना ख़राब हो जाता है बर्तन। और फिर यहाँ पे जलेगा लकड़ी चूल्हा, और हम लोग उस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे पूरा घी और फिर सांचे पे बना के हम लोग इसमें डालेंगे जब ये पूरा गर्म हो जाएगा। हम लोग में कम फैमिली है फिर भी बहुत बहुत मेहनत लगता है। बहुत ज़्यादा फैमिली या कम फैमिली है। देखिए मम्मी सांचा पे बना रही हैं, बना के ये गर्म होगा पूरा तेल तो इसमें डालेंगी। ये देखिए बन गया। और थोड़ा सा और टाइम लगता है फ्राई होने में, वो मतलब बनने में। उसके बाद देखिए सारा चीज़ रखा हुआ है पूजा का चारों तरफ, लकड़ी, मीठा, फल जो लगता है। ये हम लोग का संझिया अर्घ होता है। ये देखिए मम्मी बना लिए हम पूरा। यहाँ पूड़ी बनने लगा, जो भी वो भी सूप पे ही रखाता है प्रसाद में। तो यहाँ भी पूरी बनेगा। देखिए ठेकुआ पूरी बन रहा है, बन चुका है।
ये फल सारा जो अर्घ के लिए जाएगा, यहाँ सारा दौरी सारा सामान है जो हम लोग का अर्घ पे लिए जाता है, उसमें सारा सही है जाता है। ऐपन लगा के, वो जो कटोरी में रखा वो ऐपन है पीला, वो लगा के बनाया जाता है और यहाँ रखा जाता है। सारा फल सरियाएंगे मम्मी, वो सूख रहा है धूप में। यहाँ देखिए सब सरिया लिए हम लोग ऐपन लगा के। अब इसको हम लोग बांध के ले जाएंगे अपने छठ घाट पे और वहाँ हम लोग को देना होगा सजिया अर्घ। हम लोग को नहीं, मम्मी देती है। शाम को हम लोग के आने के बाद यहाँ कोसी भरा रहा है। है सजिया अर्घ के लिए हम वीडियो नहीं बना पाए, बहुत बिजी थे। यहाँ देखिए हम लोग यहाँ कोसी भराता है, यहाँ हमारा यहाँ कोसी भरा रहा है। इसमें फल लगता है और मिट्टी का बना हुआ हाथी, कलसा, जो भी आपको मतलब जैसा हो सारा फल से यार के। और यहाँ पे हम लोग का शुरू होता है गाना। हम्म, खुद से गाना पड़ता है, कम से कम 5 ठो गाना तो गाना ही पड़ता है। तो हम लोग सबको ही मिल के यहाँ पे गाना गाते हैं। केरवा के पात पर उगेलन सूरज मल जाके जोके।
छठ का।
मतलब हम लोग पूरा धूमधाम से मनाए, पूरे दिन बिजी रहता है आदमी, पता ही नहीं चलता कि कब दिन बीत गया। और इतना इंजॉयमेंट, पूरी फैमिली आती है हम लोग की, बहुत इंजॉयमेंट होता है। यहाँ देखिए अब हम लोग सुबह के अर्घ के लिए आ चुके हैं। यहाँ पे भी कोसी भराता है। यहाँ पे भी आप जितने देर रखना चाहें, धूप होने से पहले तक, मतलब सूरज उगने से पहले तक हम लोग यहाँ पे निकाल के रखते हैं, सारा जलाते हैं दिया। यहाँ भी पूरा सबको इंजॉयमेंट करता है, चारों तरफ लाइटिंग, चारों तरफ कोसी भरना, फल, अर्घ सब चीज़ देना पड़ता है। यहाँ पे बहुत अच्छे से मनाते, बहुत बहुत मज़ा आता है। बिहार का द बेस्ट फेस्टिवल मतलब बोला जाता है। सारे जितने बाहर रहने वाले फैमिली मेम्बर्स हैं सब कोई आता है, सारे जॉब में छुट्टियां मिलती हैं, जो मतलब बहुत अच्छा है। बस मुझे भी बहुत हर्ट होता है, मतलब आर्मी और।